नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और अपडेटेड वीडियो में। आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है HDFC Nifty 500 multi cap 50 25 25 index fund के बारे में। तीन चार दिन पहले List हो गया था। आपको आपको पता है मैंने एक वीडियो भी डाली है SBI innovative opportunity fund की, वो भी List हो गया है। उसकी वीडियो अगर किसी ने नहीं देखी है तो भैया इस वीडियो से पहले वो डली हुई है, उसको जाके देखें। List हो गया है, क्या परफॉर्मेंस दी है, क्या परफॉर्मेंस देने वाला है, सारी की सारी चीजों के ऊपर बात करिए, जाके देख लीजिएगा। अब हम बात करने वाले हैं HDFC Nifty 500 multi cap fund की कि भाई इनकी कैसी परफॉर्मेंस निकल के आने वाली है, कैसी करी है इन्होंने आठ दस दिन में और कैसा इसका आने वाला हाल होने वाला है। जिन लोगों ने इन्वेस्ट करा है वो कैसा, उनको कैसा रिटर्न मिलेगा और जो करने वाले हैं उनको कैसा मिलेगा। ठीक है, तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा। दूसरी बात, जो टेलीग्राम का ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, साथ में एक प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को दोस्तों। कंप्यूटर स्क्रीन आपके सामने आ चुकी है। फंड का नाम है HDFC Nifty 500 multi cap 50 25 25 index fund. Direct plan का ये रिव्यू होने वाला है। जिस भाई को नहीं पता कि 50 25 25 एक्चुअल में है क्या, वीडियो में बने रहिएगा, मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। रैंकिंग जो है इसकी अभी नहीं मिली है। देखिए ये एक multicap कैटेगरी का फंड है, अभी इसको रैंकिंग नहीं मिली है। अब आप कहेंगे कि एचडीएफसी का तो पहले से एक multicap कैटेगरी का फंड है, तो एक और फंड कैसे आया? ये multicap तो है, लेकिन multicap के अंदर इसके अंदर कुछ अलग चीजें हैं, स्पेशल चीजें हैं जिसके बारे में बात करेंगे। आगे बात करते हैं, इसके एनएवी की बात करेंगे। एनएवी है दस रुपए आठ पैसे आज की डेट पे, ठीक। और रिटर्न की बात करेंगे, देखिए सिर्फ एक दिन हुआ है इसको और एक दिन में इसने 0.33% का रिटर्न निकालकर दिया है। रिस्कोमीटर वेरी हाई है, ऑब्वियसली बात है इक्विटी फंड है तो हाई तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन इसे दिखाने के लिए हाई होता है, वैसे टेंशन लेने वाली बात होती नहीं है। देखिए लॉन्चिंग डेट देखिए 23 अगस्त 2024, मतलब ये 23 अगस्त को लॉन्च हुआ था, List हो गया था। उसके बाद ये List अभी दो दिन पहले ही हुआ है, तब से लेकर आज तक जो इसने रिटर्न दिया है वो दिया है टोटल 0.69%, 89%, मतलब आप ये मान लीजिए 0.90 पकड़ लीजिए, रुपए में 90 पैसे इसने रिटर्न निकाल कर दिया है, मतलब एक रुपए में एक परसेंट में थोड़ा सा कम, ठीक है ना। तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो देखिए वो है सौ रुपए, मिनिमम एसआईपी भी है सौ रुपए, और अगर आप विड्रॉ करते हैं वो भी है सौ रुपए, और एडिशनल अमाउंट डालना चाहते हैं, लमसम करना चाहते हैं इसमें, वो भी है सौ रुपए। ये एक ओपन एंडेड फंड है, मतलब एक ऐसा फंड है जिसके अंदर आप कभी भी एंट्री कर सकते हैं और कभी भी आप इससे एग्जिट कर सकते हैं। किसी भी तरीके की इसके अंदर बैरियर नहीं है, दो साल तीन साल छह महीना कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप इस फंड से निकलना चाहते हैं तो देखिए उसके ऊपर आपको एग्जिट लोड देना पड़ता है। लेकिन सबसे बड़ी खास बात यह है इस फंड के अंदर एग्जिट लोड भी कितना है, जीरो परसेंट। मतलब अगर आप इस फंड के अंदर आज इन्वेस्ट करते हैं और तीन दिन बाद इससे आप एग्जिट करना चाहते हैं तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा।
जितना पैसा आपने आज लगाया था उतना पैसा आपको तीन दिन बाद मिल जाएगा, लेकिन आपको उस दिन के रेट के हिसाब से मिलेगा, जो भी उसका एनएवी होगा तीन दिन बाद का, उसके हिसाब से आपको पैसा मिलने वाला है। जो भी प्रॉफिट हुआ होगा वो आपको मिल जाएगा। बात करेंगे चार्जेस की, एक्सपेंस रेशियो कुछ नहीं है इसका, अभी तक नील ही दिख रहा है। तो आप देखिए इसका जो बेंचमार्क है वो nifty 500 multicap 50 25 25 और असेट्स कितनी आई है इसके अंदर, करीबन इसमें 2000 करोड़ से ज्यादा का एयूएम आ चुका है, मतलब इन्वेस्टमेंट आ चुकी है, यहाँ पे अभी अपडेट नहीं हुई है। तो ये थी इस पूरी की पूरी इसकी बेसिक डिटेल, बेसिक स्ट्रक्चर इस फंड का। तो अब बात करते हैं कि ये जो multicap 50 25 25 एक्चुअल में ये क्या है। देखिए nifty 500 एक अलग से इंडेक्स है, आपको पता है, एक बेंचमार्क है जिसके अंदर देश की 500 छोटी बड़ी उससे बड़ी कंपनियां शामिल है। ऐसे ही nifty 500 multicap एक और इंडेक्स है जिसका नाम है 50 25 25, मतलब 50 लार्ज कैप कंपनियां, 25% हो गया आपका मिड कैप कंपनियों का और 25% हो गया आपका स्मॉल कैप कंपनीज का। मतलब जो 500 कंपनीज इसके अंदर है इस बेंचमार्क में, उसमें से 50% पैसा लगेगा आपका लार्ज कैप में, 25% लगेगा मिड कैप में और बचा हुआ 25% लगेगा स्मॉल कैप में। स्मॉल कैप में लग, देखिए सबसे ज्यादा जो इक्विटी के अंदर जब आप इन्वेस्ट करते हैं, स्टॉक मार्केट में करें या करें म्यूचुअल फंड में, सबसे ज्यादा जो रिस्की फंड्स होते हैं वो होते हैं small cap. Small cap means जो छोटी कंपनीज है, स्टार्टअप्स हैं जो कि अब मिड कैप की तरफ बढ़ रही हैं, और उसके बाद जो उससे थोड़ी सी कम रिस्की होती है वो होती है मिड कैप, और जो स्टेबल कंपनीज होती हैं, बड़ी कंपनीज होती है, उसे हम कहते हैं लार्ज कैप। तो लार्ज कैप के अंदर लगेगा 50% जो कि कंपनियां स्टेबल है, मार्केट के अंदर अपनी जगह बना चुकी है। 25% मिड कैप जो कि लार्ज कैप बनने की तरफ बढ़ रही है, और 25% स्मॉल कैप जो कि अच्छा काम कर रही है और वो मिड कैप बढ़ने की तरफ बनने की तरफ बढ़ रही है। तो इस तरीके से पूरा का पूरा पोर्टफोलियो आता है। अगर आप इसमें 100 रुपए लगाते हैं तो 100 रुपए आप में से 50 रुपए आपके लगेंगे लार्ज कैप में, 25 रुपए लगेंगे मिड कैप में और 25 रुपए लगेंगे स्मॉल कैप में। ये पूरा इसका फंडा है और 50 25 25 का मतलब भी यही है। इस फंड के अंदर फायदा क्या है कि आपको रिटर्न्स थोड़े से अच्छे देखने को मिलते हैं, साथ में सुरक्षा भी मिलती है। फंड मैनेजर का इसके अंदर कोई लेना देना नहीं होता क्योंकि index fund है, इसलिए चार्जेस भी कम होते हैं। और ये जो फंड है ये सीधा का सीधा किसको फॉलो करेगा, ये जो इंडेक्स है ना आपके सामने multicap 50 25 25, इसको फॉलो करेगा सिंपल। जो ये इंडेक्स रिटर्न्स निकाल कर देगा वो ही आपको इंडेक्स इस फंड के अंदर रिटर्न्स मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो ये तो हो गया इसका बेसिक स्ट्रक्चर। बात करते हैं इसके पोर्टफोलियो की। तो देखिए पोर्टफोलियो के बारे में अभी बताया नहीं गया है कि कौन कौन सी कंपनीज है इसके अंदर जिसके अंदर पैसा लगा हुआ है। आने वाले हफ्ते से 10 दिन के अंदर सारी की सारी जानकारी आपको इसके अंदर मिल जाएगी, तो आप इंतजार कीजिएगा। अब बात करें इसके अंदर रिटर्न्स की, तो देखिए रिटर्न्स के बारे में भी अभी कुछ ज्यादा जानकारी आपको नहीं मिल पाएगी क्योंकि अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है ये। लेकिन अगर हम जाते हैं ऑल पे तो भी इसके अंदर ज्यादा आपको रिटर्न देखने को मिल, अभी आपको ज्यादा पॉइंट देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि तेईस तारीख से लेकर सत्ताईस तारीख तक का ही रिटर्न ये दिखा रहा है, ठीक है ना। तो zero point eight nine percent का रिटर्न ही अभी दिखा रहा है ये। तो ज्यादा जानकारी के लिए आपको भैया थोड़ा सा दिन रुकना पड़ेगा अभी। और बात करें दूसरी चीजों की तो वो इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। रही बात न्यूज की, इस फंड के बारे में कोई भी न्यूज नहीं है। तो बात करते हैं भाई किसको किसके अंदर इन्वेस्ट करना है। जो भी भाई मल्टी कैप कैटेगरी के फंड के अंदर इन्वेस्टेड नहीं है, मतलब आपके पोर्टफोलियो में कोई भी मल्टी कैप कैटेगरी का फंड नहीं है, वो भाई इस फंड के अंदर बिल्कुल टेंशन फ्री होके इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन मिनिमम पांच साल के लिए। ऐसा मत कीजिएगा कि आप एक साल के लिए, दो महीने के लिए, छह महीने के लिए, यहां तक कि तो कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो कि दस दस दिन के लिए इन्वेस्ट करते हैं और क्या करते हैं, जब कोई नया एनएफओ आ जाता है तो उससे निकलकर नए एनएफओ के अंदर शिफ्ट हो जाते हैं। तो ऐसी गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। आप जिस एनएफओ के अंदर भी इन्वेस्ट करें, जिस फंड के अंदर भी इन्वेस्ट करें, उसके अंदर कम से कम पांच साल दस साल के लिए रहे। पहले ही अपना जो माइंड है उसको सेट करें कि भाई मुझे लॉन्ग टर्म रहना है, तभी उस फंड के अंदर इन्वेस्ट करना है, चाहे वो एनएफओ हो चाहे वो हो आपका कोई स्कीम, ठीक है ना। तो दोस्तों आप इसमें इन्वेस्ट तब कर सकते हैं जब आपके पास कोई भी मल्टी कैप कैटेगरी का फंड नहीं है। अगर आप दोबारा से आपके पास मल्टी कैप है और इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो ओवरलैपिंग हो जाएगी। जो शेयर आपके पास ऑलरेडी आपके उस फंड में है वही शेयर दोबारा से इसमें आ जाएंगे, तो आपको रिटर्न उतने इतना डाइवर्सिफिकेशन जो है वो खराब हो जाएगी और आपका जो ओवरऑल जो पोर्टफोलियो है वो भी खराब हो जाएगा। अब आप सब भाइयों से मैं एक चीज बताना चाहता हूं, जो भी भाई डीमेट अकाउंट खुलाना चाहता है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Upstox बिगिनर्स के लिए है और Angel One एडवांस यूजर्स के लिए life time free professional account है, लिंक पे क्लिक करके खुलवा सकता है। दूसरी बात, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को दबा दीजिएगा। और एक बात, हमारी सर्विसेज के बारे में अगर कोई भी भाई पोर्टफोलियो बनवाना चाहता है, कोई स्टॉक का एनालिसिस कराना चाहता है पर्सनल लेवल पे, ठीक है, आप अपनी फरमाइश पे कराना चाहते हैं, तो देखिए उसके थोड़े कोई नॉमिनल चार्जेस रहेंगे, तो आप मुझे मेल कीजिए, मेरी ईमेल आईडी पे डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी भी लिखी है, मैं आपको डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करूंगा, जो भी चार्जेस होंगे आपको मैं बता दूंगा, आप उस चीज का फायदा कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जितने भी भाई हैं अगर नए हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो एक प्रॉपर पोर्टफोलियो बनवा लेंगे ना तो उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट रहेगा, क्योंकि भाई पोर्टफोलियो अपने आप बनाओगे ना तो आप वो चीज नहीं कर पाओगे जो आप एक प्रोफेशनल से बनवाओगे आने वाले पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल के लिए, रिटायरमेंट की प्लानिंग के लिए, बच्चों की शादी के लिए, उनके एजुकेशन के लिए, ठीक है ना। तो यही मैं बताना चाहता था आपको। तो वीडियो कैसी लगी बताइएगा, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा। आज के लिए जय हिंद।